नमस्कार साथियों, आपके सामने कक्षा ट्वेल्थ रसायन विज्ञान की भाग टू वाली बुक है, जिसमें आपको आपके ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के चैप्टर मिलेंगे। तो आज की इस क्लास में हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को कंप्लीट करने का प्रयास करेंगे। उसमें जो पहला चैप्टर हम ले रहे हैं वो है Halo एल्केन तथा Halo aren, जो अपनी वर्तमान एनसीईआरटी बुक में चैप्टर नंबर छः के नाम से है। तो काफ़ी बार बच्चे पढ़ते हैं लेकिन उनके नंबर पूरे इस नहीं आते क्योंकि उन्होंने कभी किताब को पढ़ा ही नहीं। तो आज की वीडियो में चैप्टर वाइज में जो ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहाँ से किस प्रकार से पुटअप हो सकते हैं वो आपके लिए लेकर आया हूँ, तो ध्यान दें। सबसे पहले हम बात करें चैप्टर नंबर जो छः आपका Halo एल्केन तथा Halo aren. तो अब यहाँ से जो किताब में मैंने अंडरलाइन किया, यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी अच्छे पुटअप होते हैं कि एक क्वेश्चन तो ये आता है कि क्लोरैम्फेनिकोल जो कि क्लोरीन युक्त प्रतिजैविक है का उपयोग किसमें आंतज्वर अर्थात टाइफाइड में किया जाता है। तो तो रिक्त स्थान वाला क्वेश्चन इसे पूछा जा सकता है कि क्लोरैम्फेनिकोल जो क्लोरीन युक्त एक एंटीबायोटिक है उसका प्रयोग किसमें होता है, आंतज्वर अर्थात टाइफाइड के रूप में, टाइफाइड के उपचार के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा एक प्रश्न ये भी आता है कि आयोडीन युक्त हार्मोन क्या होता है, थायरोक्सिन होता है, और इसकी कमी से कौन सा रोग उत्पन्न होता है, गेंगा रोग, गेंगा या गलगंड रोग उत्पन्न होता है। एक प्रश्न यहाँ से काफी अच्छा पूछा जाता है कि क्लोरोक्विन, प्रश्न याद करना काफी अच्छा क्वेश्चन है आपका ये कि क्लोरोक्विन लिखा हुआ है कि क्लोरोक्विन का उपयोग किसके उपचार में किया जाता है, तो मलेरिया के उपचार में क्लोरोक्विन का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा एक प्रश्न ये भी आपको देखने को मिलेगा कि शल्य चिकित्सा में निषेचक के रूप में हम किसका प्रयोग करते हैं, तो याद रहना चाहिए हेलोथेन। हेलोथेन का उपयोग शल्य चिकित्सा में निषेचक के रूप में किया जाता है। तो यहाँ से जो क्वेश्चन बन रहे थे वो मैंने आपकी स्क्रीन पर ला दिया है। इसके बाद अब आगे चलते हैं। जब आप इस बुक को देखोगे तो और तो ठीक है, यहाँ से आपका अगला जो क्वेश्चन पुटअप हो सकता है वो कि एलिलिक हैलाइड, एलिलिक हैलाइड की दो एग्जाम्पल है, तो इसको आप चाहो तो इस प्रकार से भी याद कर सकते हो कि C S C H two double bond C H और सी एच टू एक्स, ये किसका एग्जाम्पल हो गया, एलिलिक हैलाइड। तो एलिलिक हैलाइड का मतलब क्या होता है कि हेलोजन जिस कार्बन पे जुड़ा होता है उसमें संकरण एस पी थ्री होगा और एस पी थ्री के पास वाला कार्बन आपका एस पी टू होता है। तो इसके ये दो एग्जाम्पल है, अच्छे तरीके से आप याद कर लो, क्योंकि इसमें तो संकरण कौन सा होगा आपका एस पी थ्री और यहाँ पर संकरण होगा आपका एस पी टू। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे। अगला क्वेश्चन आपसे बेंजिलिक हैलाइड का पूछ सकता है। बेंजिलिक हैलाइड में इतने अंतर होता है कि हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा होता है उसमें संकरण एस पी थ्री, तो हेलोजन इस कार्बन से जुड़ा है इसमें संकरण एस पी थ्री, लेकिन ये जो एस पी थ्री वाला होता है वो बेंजीन वाले के एस पी टू संकरित कार्बन से जुड़ा होता है। तो ये दोनों एग्जाम्पल, एलिलिक हैलाइड के ये दो एग्जाम्पल और बेंजिलिक हैलाइड का ये एग्जाम्पल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर हम आगे बात करें तो वाइनिलिक हैलाइड किसकी बात करें, देखो किताब से आपको काफ़ी चीज़ें समझ में आएगी कि क्वेश्चन कहाँ से पुट होता है। वाइनिलिक हैलाइड, तो इस प्रकार से ये स्ट्रक्चर दी हुई है दोनों। इसको चाहो तो आप इस प्रकार से भी ले सकते हो, C H two double bond C H और एक्स। हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा उसमें संकरण क्या हो, एस पी टू, उसको हम बोलते हैं वाइनिलिक हैलाइड। इसके पश्चात अगर नेक्स्ट पेज पे चलें, जहां से आपके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पुटअप हो रहे हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपको इनको एनालिसिस कर लोगे तो बिल्कुल आपके नंबर वो काफ़ी अच्छे आएंगे। वीडियो थोड़ा बहुत भी पसंद आ रहा हो तो इसको सब्सक्राइब कर दो और अपने जितने भी साथी है उन सब तक इसको शेयर करने का प्रयास करें। इसके बाद एक बड़ा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको आपकी एग्जाम में देखने को मिल सकता है वो ये, आपको एग्जाम में सीधा क्वेश्चन आएगा एथिलीडिन क्लोराइड, जो कैसा क्लोराइड है, जेम डाई हेलाइड है। जेम डाई हेलाइड का मतलब एक ही कार्बन पे दोनों हेलोजन। जेम का मतलब क्या है आपको याद होना चाहिए बिल्कुल कि एक ही कार्बन पे दोनों हेलोजन। इसके बाद देखो ये जेम डाई हेलाइड, इसका मतलब होता है कि जब एक ही कार्बन पे दोनों हेलोजन है तो उसको हम बोलते हैं जेम डाई हेलाइड। इसका एग्जांपल आपके सामने C H three C H C L two, इस कार्बन पे दो हेलोजन है, इसका क्या नाम दिया है आपका, एथिलिडिन क्लोराइड। क्या नाम लिखा हमने यहाँ पे इसका, एथिलिडिन क्लोराइड है। और इसका जब आईपी से नामकरण करेंगे तो कार्बन कितने, वन टू, तो एक कार्बन पे दो है तो वन वन डाइक्लोरोएथेन। और एक दूसरा एग्जांपल जिसमें दो कार्बन और दोनों के पास में दो हेलोजन है जिसको हम बोलते हैं विस डाई हेलाइड, इसका नाम होता है एथिलीन क्लोराइड और इसका आईपीसी नाम हो जाएगा वन और टू की बात करेंगे तो वन टू डाइक्लोरो एथेन। इसके पश्चात आपकी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में नामकरण वाला क्वेश्चन आता है तो यहाँ से और तो आप पढ़ लोगे, एक ही कंपाउंड देखो तो बेंजीन वाले के ऊपर सी एच थ्री जुड़ा हुआ और एक सी एल है जिसको, तो इस पूरे स्ट्रक्चर को आप क्या बोलते हो, टोलुइन, तो ये नाम हो जाएगा ऑर्थोक्लोरोटोलुइन। ये तो हो गया सादा नाम, ऑर्थोक्लोरोटोलुइन सादा नाम, ये तो मिसप्रिंटिंग है। तो अब देखो ये यहाँ से स्टार्ट होगा तो ये टू पे हो जाएगा, आईपी से नाम करेंगे तो अगर इसका आईपी से नाम करेंगे तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो two chloro toluene, two chloro toluene. ये इसकी तरह करना चाहो तो पूरे को बेंजीन को आप मान सकते हो, तो ये वन नंबर पे और ये टू पे, तो one chloro two methyl benzene भी आप इसका नामकरण कर सकते हो। एक ये बेंजिल क्लोराइड जो थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है जहाँ से क्वेश्चन आपको पुटअप किया जा सकता है। इसके अलावा देखो C H two C L two methylene chloride, C S C L three chloroform और C C L four carbon tetrachloride, इनके I P से नाम भी दिए तो जरूर देख लें, डाइक्लोरोमेथेन, ट्राइक्लोरोमेथेन और टेट्राक्लोरोमेथेन। तो यहाँ से उम्मीद है कि ये चीज़ें आपको जो मैंने बताई वो समझ में आ रही होगी। इसके बाद देखो आगे अगर हम बात करें तो रिएक्शन आती है, तो रिएक्शन में एक आपने पढ़ी है डार्जन अभिक्रिया, थायोनिल क्लोराइड एल्कोहल की क्रिया जब हम थायोनिल क्लोराइड से करवाते हैं तो वहाँ एल्किल हैलाइड के साथ S O two by S C L gas बनती है। तो इससे जो एल्किल क्लोराइड, एल्किल क्लोराइड बनाने की ये उत्तम विधि है और इसका क्या नाम दिया था हमने, डार्जन अभिक्रिया, डार्जन अभिक्रिया। और इसकी जो रिएक्शन है वो आपके यहाँ नीचे एक्सप्लेन की गई है, नीचे समझाई गई है। इसके बाद अब हम आगे बात करें तो एक आपने पढ़ा होगा कि एल्किन पे, ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा था एल्किन से, कि एल्किन की अभिक्रिया हाइड्रोजन हैलाइड अर्थात एच एक्स के साथ संयोजन करते हैं तो वहाँ कौन सा नियम लागू होता है? मार्कोनिकोव के नियम से। <coughs> जैसे यहाँ पर इसकी अभिक्रिया हाइड्रोजन आयोडाइड से करवाई है तो ये आई तो आपका इस कार्बन के साथ जुड़ जाएगा और ये एच इसके साथ जुड़ेगा तो ये मुख्य उत्पाद के रूप में आपका टू आयोडो प्रोपेन प्राप्त हो जाएगा। एक प्रश्न यहाँ से ये ज़रूर पूछ लिया जाता है कि जब कार्बन में द्विबंध हो, जो लिखा भी है कि द्विबंध की पहचान, तो द्विबंध की पहचान के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि कार्बन टेट्राक्लोराइड में घुली ब्रोमीन को एल्किल में डालने पर ब्रोमीन का लाल रंग विलुप्त हो जाता है। कार्बन टेट्राक्लोराइड में घुली ब्रोमीन को एल्किल में डालने पर ब्रोमीन का लाल रंग विलुप्त हो जाता है, जो द्विबंध की पहचान की विधि है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन आता है। इसके पश्चात ये आपकी यहाँ पर देखो फिंकल स्टाइन अभिक्रिया, एल्किल हैलाइड की क्रिया सोडियम आयोडाइड के साथ कराओगे तो एल्किल एल्किल आयोडाइड बनता है। और ये किसके अंतर्गत है? हेलोजन विनिमय विधि द्वारा, कि यहाँ का एक्स यहाँ गया और आई यहाँ पे, तो क्या हो गया? हेलोजन का विनिमय। तो फिंकल स्टाइन अभिक्रिया किस प्रकार की अभिक्रिया है? हेलोजन विनिमय अभिक्रिया है। इसके बाद देखो आगे बात करते हैं, तो पूरे यूट्यूब में आपको इस प्रकार से ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कोई नहीं पढ़ाएगा और इससे आप किताब का एनालिसिस कर सकते हो। काफ़ी बच्चों ने इस किताबों को ढंग से पढ़ा नहीं है। इसके बाद देखो अगली अभिक्रिया आती है आपकी स्वार्ट्स अभिक्रिया। जो जो मैं बता रहा हूँ वहाँ से आपको कंफर्म Exam क्वेश्चन देखने को। स्वार्ट्स अभिक्रिया तो क्या होता है कि इसमें वही एल्किल क्लोराइड या एल्किल ब्रोमाइड की अभिक्रिया सिल्वर फ्लोराइड अर्थात धात्विक फ्लोराइड के साथ अभिक्रिया करवाता है। किसके साथ? धात्विक फ्लोराइड के साथ। तो ये एल्किल फ्लोराइड बनाने की उत्तम विधि है। तो ये अभिक्रिया आपकी स्वार्ट्स अभिक्रिया। इसके बाद आगे हम बात करें तो यहाँ पर अगर आप इसको गौर से देखोगे तो ये एनिलीन है। एनिलीन की अभिक्रिया हमने N A N O two plus H X के साथ करवाई, या आप चाहो तो ये एच एन ओ टू के साथ करवा सकते हो नाइट्रस अम्ल के साथ। तो वहाँ पर आपका बेंजीन डाई एजोनियम हैलाइड बनता है, जिसको आप डाई एजोटीकरण अभिक्रिया के नाम से जानते हो। अब अगर आपने इस बेंजीन डाई हैलाइड की क्रिया, बेंजीन डाई ये रहा, बेंजीन डाई हैलाइड की क्रिया किससे, क्यूप्रस हैलाइड से करवाओगे तो इस अभिक्रिया को आप किस नाम से जानते हो? सैंड मेयर अभिक्रिया के नाम से, सैंड मेयर के नाम से। और अगर आपने तीर के निशान पर केवल क्या लिया, कॉपर चूर्ण और एच सी लिया है, तो इस अभिक्रिया को सेम ये जो प्रोडक्ट बना है इसी अभिक्रिया को हम किस नाम से जानते हैं? गाटरमान अभिक्रिया के नाम से जाना जाता है। तो ये किताब के फटाफट हम कोशिश करेंगे कि आधे घंटे में अपना ये जो एक चैप्टर है वो फिनिश हो जाए। उसके बाद देखो यहाँ से काफ़ी बच्चों ने मुझे एक पूछा था कि सर हमें ये जो भौतिक गुण है वो समझ में नहीं आते हैं, तो मैं यहाँ पर आपको एक बार एक्सप्लेन करने का प्रयास कर रहा हूँ। बट एक बात सीधा से याद रखना, जब हम भौतिक गुण की बात करते हैं कि जो क्वथनांक होता है वो अणुभार के समानुपाती होता है, अणुभार के, अर्थात अणुभार के मान में वृद्धि होगी तो क्वथनांक के मान में वृद्धि होगी। तो यहाँ से प्रश्न आता है, देखो alkyl iodide, alkyl bromide, alkyl chloride और एल्किल फ्लोराइड। तो आयोडाइड, आयोडीन का परमाणु भार ज़्यादा होता है, तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि, कि समान एल्किल समूह, आर समान है तो समान एल्किल समूह के लिए एल्किल हैलाइडों की क्वथनांक के घटने का क्रम, एल्किल आयोडाइड उससे कम एल्किल ब्रोमाइड, उससे कम एल्किल क्लोराइड और उससे कम एल्किल फ्लोराइड, ठीक है। तो इसके बाद बड़ा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे एक चीज़ और बताइए कि यहाँ तो मैंने आपको अभी बताया था कि क्वथनांक समानुपाती अणुभार होता है, लेकिन जब अणुभार समान हो, तीनों का अणुभार समान है, तीनों का अणुभार समान है, तो उस कंडीशन में आपको एक बात याद रखनी थी कि जो क्वथनांक होता है, क्वथनांक क्या क्वथनांक होता है वो पार्श्व श्रृंखला के व्युत्क्रमानुपाती होता है। पार्श्व श्रृंखला अर्थात जैसे साइड में श्रृंखला लिख लेगी, जैसे इसमें ये जैसे टू डिग्री हो गया, ये थ्री डिग्री हो गया, तो साइड में निकलने का मतलब है उसका क्वथनांक क्या होगा, कम होगा। तो सबसे अधिक ये एन ब्यूटिल ब्रोमाइड का हो जाएगा, उससे कम ये कौन सा है, सेकेंडरी, इसको आप क्या बोलते हो, द्वितीयक ब्यूटिल ब्रोमाइड, और ये कौन सा हो जाएगा आपका, तृतीयक ब्यूटिल ब्रोमाइड। इसके बाद देखो आगे अगर हम इसको समझने का प्रयास करें तो ये क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में आया है कि समावयवी डाई हेलो बेंजीन के क्वथनांक समान होते हैं, लेकिन इनके देखो क्वथनांक लगभग समान है, लेकिन इनके तीनों के गलनांक अलग अलग है। अब यहां से क्वेश्चन बनता है, पेरा समावयवी ऑर्थो व मेटा समावयवी की अपेक्षा उच्च गलनांक की होता है। याद कर लेना, काफी अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहां से कि पेरा समावयवी ऑर्थो तथा मेटा समावयवी की अपेक्षा उच्च गलनांक की होता है। ऐसा पेरा समावयवी की सममिति के कारण होता है, जिसके कारण ऑर्थो व मेटा समावयवी की तुलना में ये क्रिस्टल जालक में अधिक समायोजित हो जाता है। तो ये याद होना चाहिए कि ये आपका ऑर्थो है, ये आपका मेटा और ये पेरा। तो तीनों कंडीशन में किसका गलनांक सबसे अधिक होगा, पेरा का, क्योंकि इसकी जो सममिति के कारण होता है। तो उम्मीद है क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद बड़ा आगे हम बात करें तो ये क्वेश्चन आप सभी जानते हो कि Halo एल्केन की अभिक्रियाओं की जब हम बात करते हैं, या जिसको आप बोलते हो एल्किल हैलाइड, क्या बोलते हैं, एल्किल हैलाइड। तो एल्किल हैलाइड की सबसे मुख्य अभिक्रिया, एल्किल हैलाइड की सबसे मुख्य अभिक्रिया कौन सी होती है, नाभिक रागी प्रतिस्थापन अभिक्रिया, जिसको आप नाभिक स्नेही, नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहते हो, जिसे आप नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया शॉर्ट में हम एस एन अभिक्रिया कहते हैं। तो ये क्लियर हो जाना चाहिए कि Halo एल्केन या एल्किल हैलाइड की सबसे मुख्य अभिक्रिया कौन सी होती है? नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया होती है। अब यहाँ पर देखो बड़ा इसी से रिलेटेड है कि ये क्वेश्चन आपने पढ़ा भी है कि Halo एल्केन की क्रिया पोटेशियम साइनाइड से करवाएँगे तो एल्किल साइनाइड बनेगा। Halo एल्केन मतलब एल्किल हैलाइड की क्रिया मैंने किससे करवा दी? पोटेशियम साइनाइड से। तो यहाँ से आपका के और यहाँ से एक्स अलग हो जाएगा तो आपको alkyl cyanide plus alkyl cyanide प्राप्त हो जाएगा। लेकिन इसी Halo एल्केन की क्रिया जब हम एजी साइनाइड के साथ करवाते हैं तो हमें आइसोसाइनाइड बनता है। तो एल्किल हैलाइड की क्रिया सिल्वर साइनाइड के साथ करवाया तो यहाँ पर आपको R N C plus A G X बनेगा। आर एन सी को आप क्या बोलते हो? आइसोसाइनाइड। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है और अच्छा क्वेश्चन है तो उदाहरण के रूप में भी है आपकी बुक में, तो यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है कि Halo एल्केन की पोटेशियम साइनाइड के साथ अभिक्रिया से मुख्य उत्पाद एल्किल साइनाइड बनता है, जबकि एजीसीएन से अभिक्रिया कराने पर आइसोसाइनाइड मुख्य उत्पाद बनता है। क्यों? क्योंकि बेटा इसमें तो कौन सा बंध होता है? आयनिक, जिसके कारण ये आपने आयनों में टूट जाता है और कार्बन फ्री होता है तो कार्बन इस पर अटैक कर लेगा। लेकिन एजीसीएन में सहसंयोजक बंध होता है जिससे कार्बन फ्री नहीं होता तो अटैक कौन करता है? नाइट्रोजन। इसका आंसर आपको यहाँ लिखा हुआ मिल जाएगा। तो बिल्कुल उम्मीद है आप इसको अच्छे तरीके से यहाँ से समझ पाओगे। <coughs> इसके बाद देखो हम आगे बात करें कि ध्यान रखें कि यहाँ पर आपके एक तो एस एन वन व एस एन टू दो अभिक्रिया है, दोनों अभिक्रिया आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दोनों की क्रिया विधि आनी चाहिए। तो जो एस एन टू अभिक्रिया है, एस एन टू अभिक्रिया, तो इसके वेग निर्धारक पद में, इसके वेग निर्धारक पद में देखो एक और एक कितने अणु, दो अणु भाग ले रहे हैं। एस एन देखो इधर वापस से करें कि द्विअणुक नाभिक रागी या नाभिक स्नेह प्रतिस्थापन अभिक्रिया, शॉर्ट में बोलते हैं एस एन टू। तो एस एन टू अभिक्रिया के देखो ये वेग निर्धारक पद है, इसमें कितना अणु भाग ले रहा है, दो अणु, इस कारण से इसको एस एन टू नाम दिया, एस एन टू। प्लस ये जो अभिक्रिया वो कंप्लीट एक ही पद है, तो याद होना चाहिए कि द्विअणुक अभिक्रिया है, कोटि कितनी होती है इसकी दो, लेकिन कितने पदों में संपन्न होता है तो आंसर एक होना चाहिए। प्लस इसमें ये अवस्था बनती है, इस अवस्था को आप क्या बोलते हो, संक्रमण अवस्था। तो एस एन टू अभिक्रिया में जो एस एन टू अभिक्रिया होती है उसमें संक्रमण अवस्था मध्यवर्ती के रूप में क्या बनती है, संक्रमण अवस्था बनती है। इसके बाद देखो आगे हम बात करें तो इसके बाद से और एक और कि जो हाँ एस एन टू अभिक्रिया होती है, एस एन टू अभिक्रिया में, एस एन टू अभिक्रिया में क्या होता है, विन्यास का प्रतिलोमन होता है। एस एन टू अभिक्रिया में क्या होता है, विन्यास का प्रतिलोमन होता है। इसके बाद देखो हाँ एक चीज़ और जहाँ से काफ़ी अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि एस एन टू अभिक्रिया के प्रति एल्किल हैलाइड की क्रियाशीलता का क्रम। देखो, हर चीज़ बुक में लिखी है, अगर आप इसको ढंग से पढ़ते रहो, आपको पहले भी अच्छे से याद हो जाता। तो सबसे अधिक क्रियाशील होता है वन डिग्री, उससे कम टू डिग्री और उससे कम थ्री डिग्री। तो एस एन टू अभिक्रिया के प्रति क्रियाशीलता का क्रम वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री। <coughs> इसके बाद हम बात करते हैं आपके एकाण्विक नाभिक रागी प्रतिस्थापन अभिक्रिया, जिसको, जिसमें एक अणु की बात होती है, एस एन वन बोलते हैं, अर्थात इसके वेग निर्धारक पद में। देखो, इसका ये जो वेग निर्धारक पद है उसमें केवल एक ही अणु भाग लेता है, इस कारण से इसको बोलते हैं एस एन वन। कि कोटि कौन सी होती है? प्रथम कोटि, एक प्रथम कोटि होती है, और कितने पदों में संपन्न होती है? तो दो पदों में संपन्न होती है। और इसमें मध्यवर्ती के रूप में देखो कार्बन पे प्लस है तो इसको हम बोलते हैं कार्बोकेटाइन। इसमें मध्यवर्ती के रूप में कार्बोकेटाइन बनता है, और ये इसका प्रथम पद है जिसमें केवल एक ही अणु भाग ले रहा है, इस कारण से इसको हमने क्या नाम दिया है? एस एन वन नाम दिया है। तो बड़ा ये अंतर वाला स्टेप हो जाता है। इसके पश्चात देखो आगे हम बात करें, एक ये क्वेश्चन काफ़ी बच्चे इसमें गौर नहीं करते कि याद कर लेना कि एक तो एस एन वन अभिक्रिया के प्रति जो क्रियाशीलता, एस एन वन अभिक्रिया के प्रति एल्किल हैलाइड की क्रियाशीलता के क्रम की बात करें तो थ्री डिग्री सबसे अधिक, उससे कम टू डिग्री, उससे कम वन डिग्री। देखो यहाँ समझाया भी है, एस एन टू अभिक्रिया के लिए ये और एस एन वन के लिए उल्टा होता है। अब देखो एलिलिक और बेंजिलिक, ये एलिलिक की अनुनादित संरचना है और ये बेंजिलिक की अनुनादित संरचना है। तो एलिलिक व बेंजिलिक एस एन वन अभिक्रिया के प्रति अधिक क्रियाशीलता दर्शाते हैं। काफी अच्छा क्वेश्चन है बेटा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में आता है, पूछा जा सकता है। एलिलिक व बेंजिलिक एस एन वन अभिक्रिया के प्रति अधिक क्रियाशील होता है। इनसे निर्मित कार्बोकेटाइन, कार्बोकेटाइन क्यों होता है? क्योंकि कार्बोकेटाइन अनुनाद के द्वारा स्थायी होता है। तो ये तो किसकी स्ट्रक्चर बना दी आपकी? एलिलिक की। और ये जो स्ट्रक्चर है वो किसकी है? बेंजिलिक की, बेंजिलिक। ठीक है, अगर एल्किल समूह समान है तब ये एस एन वन के प्रति जो चाहे एस एन वन हो या एस एन टू, दोनों के प्रति इनकी क्रियाशीलता क्रम सबसे अधिक एल्किल आयोडाइड, उससे कम एल्किल ब्रोमाइड, उससे कम एल्किल क्लोराइड और सबसे कम एल्किल फ्लोराइड। और बेटा ये क्वेश्चन काफ़ी बार जो आपकी बुक में ये आ रहा है कि एस एन टू अभिक्रिया की बात करें तो अधिक क्रियाशील, देखो हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा उसमें संकरण, ये टू डिग्री कार्बन हो गया और ये हो गया वन डिग्री कार्बन। तो अभी तो हमने पढ़ा था कि एस एन टू है उसमें वन डिग्री है, तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा। अगला ये और दोनों समान है, इसमें आयोडाइड है और इसमें क्लोराइड है, तो देखो आयोडाइड और क्लोराइड में अधिक क्रियाशील कौन होगा? आयोडाइड, तो अधिक क्रियाशील ही हो जाएगा। दोनों का आंसर काफ़ी इंपॉर्टेंट और अच्छा क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, इसके बाद देखो आगे हम बात करें ये थोड़ी सी चीज़ें यहाँ पर बताई गई है। ये क्वेश्चन अच्छा होता है कि कायरल, ये जिसको किरेल बोलते हो, क्या लिखा है, कायरल, जिसको हम क्या बोलते हैं, केरल। समझने के लिए आप ये कर सकते हो कि कार्बन से जुड़े जब चारों समूह अलग अलग हो तो उसे हम केरल कार्बन आप कह सकते हो। जैसे इसका सबसे अच्छा एग्जांपल यहाँ बुक में दिया है टू क्लोरोब्यूटेन। टू क्लोरोब्यूटेन देखो स्ट्रक्चर में बना के दिखाऊं, C S three C C L, ये एच यहाँ जोड़ दिया, C H two C H three. अब अगर आप गौर से देखोगे यहाँ पे तो आप ये समझोगे कि इस कार्बन पे मैंने स्टार लगा दिया, इससे चार समूह जोड़ा, एक सी एल, दूसरा C H two C H three, एक एच और एक सी एच थ्री। तो जब कार्बन से जुड़े चारों समूह अलग अलग हो तो उसको आप क्या बोल सकते हो, केरियल कार्बन कह सकते हो। इसका एग्जाम्पल टू क्लोरोब्यूटेन, और भी एग्जाम्पल आपकी बुक में दिया, लेकिन ज़्यादा क्वेश्चन ये, ये तो इसको याद कर लो, ये स्ट्रक्चर तो इसकी हो गई। ये इसका एक एग्जाम्पल और होता है टू ब्यूटेनॉल, जो अपने बार बार काम में आता है। ये दोनों एग्जाम्पल आपको याद होने चाहिए। टू ब्यूटेनॉल, उसमें इतने अंतर है, उसकी स्ट्रक्चर बना दो। टू ब्यूटेनॉल की स्ट्रक्चर कैसे होगी, C S three C H C H two C H three और यहाँ पर ओ एच। उम्मीद है ये जो चीज़ मैं बता रहा हूँ वो आपके लिए काफ़ी काम की होगी, ठीक है। इसके पश्चात और एक अच्छा क्वेश्चन जो आपके बनता है वो देखो आपकी स्क्रीन के सामने ये प्रश्न आता है कि धारण। देखो एक तो आपसे क्वेश्चन आता है रेसिमिक मिश्रण, रेसिमिक मिश्रण काफी बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया कि रेसिमिक मिश्रण का ध्रुवण घूर्णन कितना होता है, शून्य होता है, क्योंकि दोनों प्रतिबिंब रूपों में समान अनुपात का मिश्रण ध्रुवण घूर्णन शून्य होता है, उसे आप क्या बोलते हो, रेसिमिक मिश्रण बोलते हो। और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है butane two ol, butane two ol, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक शब्द तो आपको सुनने दो, इसको समझाए, इसी को आप ये समझो, एक शब्द आपका आता है प्रतिलोमन, दूसरा शब्द होता है धारण और तीसरा होता है रेसिमीकरण। तो रेसिमीकरण तो यहाँ से हो गया आपका, किसकी बात करें, धारण। उत्पाद का विन्यास जब अभिकारक के विन्यास के बिल्कुल समान होता है तो उसको तो आप क्या बोलते हो, धारण, और उसके विपरीत हो तो प्रतिलोमन। और ये यहाँ पर इसको समझाया गया है, तो यहाँ पर आपको इनकी डेफिनेशन पूछी जा सकती है। इसके पश्चात ये क्लियर है, काफ़ी अच्छी है परिभाषा, इस प्रकार से देखकर भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया Board Exam. इसके बाद देखो एक नेक्स्ट रिएक्शन आती है बीटा विलोपन अभिक्रिया, बड़े ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। देखो रिएक्शन यहाँ से समझ, समझते हैं कि बीटा विलोपन अभिक्रिया में क्या करते हैं कि ये जो क्रिया होती है वो एल्कोहलिक के साथ करवाई जाती है, क्षार के साथ। तो यहाँ पर बीटा कार्बन से आपके हाइड्रोजन का विलोपन होता है, जैसे ये अल्फा कार्बन तो ये बीटा, तो यहाँ से बी आर और यहाँ से ए जाएगा। तो आपके सामने है कि C H three C H two C H two B R और के ओ एच के साथ एल्कोहलिक के ओ एच है, तो क्या होता है कि बी आर जिससे जुड़ा होता है वो अल्फा कार्बन, अल्फा कार्बन के पास वाला बीटा कार्बन, तो यहाँ से तो बी आर जाएगा, यहाँ से आपका बी आर और इसके पास वाले कार्बन से एच चला जाएगा, तो क्या बन जाएगा C H three C H double bond C H two, propane बन गया। तो ये बीटा विलोपन की आपकी अभिक्रिया होती है। इसके पश्चात देखो अगला जो क्वेश्चन जो आपकी बुक में बनता है वो है गिन्यार अभिकर्मक। किसकी बात कर रहे हैं? गिन्यार अभिकर्मक। तो पता होने से गिन्यार अभिकर्मक की जब हम बात करते हैं तो R M G X, R M G X को आप क्या कहते हो? गिन्यार अभिकर्मक कहते हो। तो जब आपने एल्किल हैलाइड एथिल ब्रोमाइड की अभिक्रिया मैग्नीशियम के साथ करवाएगा तो ये मैग्नीशियम इसके बीच में बैठ जाएगा, तो C H three C H two M G B R अर्थात आर एम जी एक्स बन जाता है, जिसको आप क्या बोलते हो? गिन्यार अभिकर्मक। काफ़ी इंपॉर्टेंट अभिकर्मक है जिससे काफ़ी यौगिकों का निर्माण किया जाता है। इसके बाद अगर आप देखोगे कि इसी गिन्यार अभिकर्मक की क्रिया आर एम जी एक्स को की क्रिया आपने एच टू से करवाई है, तो एच टू का मतलब हो गया एच और ओ एच, तो आर के साथ तो जुड़ गया एच, तो ये तो बना दिया एल्केन और बाकी ये सब उत्पाद। तो ये जो एल्केन बन गया, तो ये रिएक्शन आपको इस प्रकार से एग्जाम में पूछी जा सकती है जो मैं यहाँ समझा रहा हूँ कि आर एक्स तीर के निशान पे दे दिया आपको एम जी और ए, और उसके पश्चात यहाँ दे दिया एच टू और पूछ लिया बी, तो इसका मतलब क्या होगा आर एक्स एम जी, तो एम जी कहाँ जुड़ जाएगा बीच में, तो आपका आर एम जी एक्स गिन्यार अभिकर्मक बन गया। अब इसकी क्रिया जल से होगी एच टू से, तो बी के रूप में आपको क्या बन जाएगा आर एच एल्केन का निर्माण हो जाएगा। तो इस प्रकार से इससे क्वेश्चन पूछा <coughs> जा सकता है। इसके बाद देखो अगली अभिक्रिया वुट्ज़ अभिक्रिया, सब जानते हैं, सबने रट ली है कि एल्किल हैलाइड के दो अणु सोडियम के साथ क्रिया करते हैं तो एल्केन का निर्माण करते हैं। एल्केन किसका? एल्केन का निर्माण करते हैं। और बड़ा सबसे बड़ी बात है कि इसमें इसकी देखो रिएक्शन इस प्रकार से आप समझ सकते हो, C S three C L plus two N A और ये C L C S three, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि दो सी एल के साथ दो एन ए क्या हो जाएंगे, बाहर चले जाएंगे, तो बाकी जो बचा उसको जोड़ दो तो क्या बच जाएगा C S three C S three plus two N A C L बन जाएगा आपका। अब देखो यहाँ पर एथेन प्राप्त हुआ है दो कार्बन का, तो ये याद रखना वुट्ज़ अभिक्रिया से कभी भी हम किसका निर्माण, मैथेन का निर्माण नहीं कर सकते। ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जाता है, वुट्ज़ अभिक्रिया काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखो वुट्ज़ अभिक्रिया के बाद बेटा ये क्वेश्चन मैंने जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया था उसमें ये क्वेश्चन काफ़ी बार देखने को मिलेगा आपको कि जो एरिल हैलाइड होता है, किसकी बात करें, एरिल हैलाइड नाभिक स्नेही या नाभिक रागी प्रतिस्थापन अभिक्रियाओं के प्रति वो क्या होता है, कम क्रियाशील होता है। काफ़ी अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एरिल हैलाइड नाभिक रागी प्रतिस्थापन अभिक्रिया के प्रति कम क्रियाशील होते हैं, उसके क्या क्या कारण है। तो पहला कारण तो अनुनाद, अब देखो यहाँ पर एक क्वेश्चन और बन जाता है। क्वेश्चन आपसे ये भी पूछ सकता है कि क्लोरोबेंजीन की क्लोरोबेंजीन की अनुनादी संरचना बनाओ, ठीक है। तो एक कारण तो गया अनुनाद, दूसरा सी एक्स आबंध में कार्बन परमाणु के संकरण में अंतर, तीसरा फेनिल धनायन का अस्थायित्व और चौथा संभावित प्रतिकर्षण के कारण। तो ये चार पॉइंट है जिसके कारण एरिल हैलाइड है वो नाभिक नहीं प्रतिस्थापन अभिक्रिया के प्रति क्या होता है, कम क्रियाशील होता है। इसके बाद देखो आगे अगर हम बात करें तो नॉर्मल रिएक्शन है जिसमें कोई इतना विशेष बात नहीं जो आप पढ़ सकते हो। यहाँ से देखो बड़े एक रिएक्शन आपकी ये, ये आ जाती है, कौन सी, वुट्ज़ फिटिग अभिक्रिया। वुट्ज़ फिटिग अभिक्रिया जिसमें एल्किल हैलाइड की क्रिया एरिल हैलाइड की क्रिया एल्किल हैलाइड के साथ करते हैं तो बेंजीन वाले पे ये एरिल जुड़ जाता है। देखो इस अभिक्रिया से क्या बना सकते हैं, क्वेश्चन देख लो, टोलुइन, काफ़ी समझेंगे तो इस अभिक्रिया से हम क्या बना सकते हैं, टोलुइन। कैसे, देखो आपने एक बेंजीन वाले ली, इस पर यहाँ सी लिख दिया, इसी क्रिया आपने सोडियम के दो अणु लिए और इधर एक आपने C L C H three methyl chloride ले लिया, तो क्या होगा, यहाँ से ये बाहर चला जाएगा, तो ये क्रिया वही सूक्ष्म ईथर की उपस्थिति में होगी, तो बेंजीन वाले के ऊपर क्या जुड़ जाएगा, सी एच थ्री, तो बेंजीन वाले के ऊपर क्या जुड़ गया, सी एच थ्री, तो क्या बन गया, टोलुइन। क्या बन गया, टोलुइन, और टू एन एच सी एल अलग हो जाएगा। तो यहाँ से क्वेश्चन जो पुटअप होगा एग्जाम में वो किस प्रकार से हो सकता है कि क्लोरोबेंजीन से, क्लोरोबेंजीन से क्या बनाइए, टोलुइन बनाइए, क्लोरोबेंजीन से क्या बनाइए, टोलुइन बनाइए, ठीक है। इसके पश्चात एक रिएक्शन आपकी और आती है फिटिग अभिक्रिया, जिसमें दो एरिल हैलाइड आपस में जुड़ के क्या बनाते हैं, डाइफेनिल बनाते हैं, ठीक है। इसके बाद देखो बेटा यहाँ से एक लास्ट जो चैप्टर का एंडिंग बचा है वो काफी इंपॉर्टेंट है, डाइक्लोरोमेथेन, डाइक्लोरोमेथेन जिसको मेथिलीन क्लोराइड बोलते हैं, डाइक्लोरोमेथेन जिसको मेथिलीन क्लोराइड बोलते हैं, इसका उपयोग, उपयोग पूछा जा सकता है विलायक के रूप में, पेंट के रूप में, एरोसोल, प्रणोदक के रूप में और औषधि निर्माण में इसका प्रयोग किया जाता है। एक बेटा ये क्वेश्चन वर्तमान में काफी अच्छा चल रहा है, Chloroform formula C H C L three, इसका I P से नाम ट्राइक्लोरोमेथेन और मेथिलीन क्लोराइड है तो फॉर्मूला याद कर लेना C H two C L two होता है। अब इस क्लोरोफॉर्म का जो मुख्य उपयोग, बाकी चीजें तो आप जानते हो, एक उपयुक्त किस रूप में आप करते हो, निश्चेतक के रूप में, और आजकल वर्तमान में क्लोरोफॉर्म का प्रमुख उपयोग फ्रेऑन प्रतिशत आर बाईस बनाने में। ये क्वेश्चन आ सकता है कि आर बाईस बनाने में प्रतिशत तक आर बाईस बनाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, क्लोरोफॉर्म, या क्लोरोफॉर्म का उपयोग फ्रेऑन प्रतिशत कौन सा आर बाईस बनाने में प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा देखो ये क्वेश्चन आप सभी ने पढ़ा है कि जो क्लोरोफॉर्म होता है वो प्रकाश और वायु की उपस्थिति में, क्लोरोफॉर्म क्लोरोफॉर्म प्रकाश की उपस्थिति में वायु द्वारा धीरे धीरे ऑक्सीकृत होकर अत्यधिक विषैली गैस कार्बोनिल क्लोराइड बनाता है। और इसी कार्बोनिल क्लोराइड को क्या बोलते हैं? फोजिन। ये रहा phosgene C O C L two बनाता है, ठीक है। और ये विषैली होती है, अत्यधिक विषैली होती है। इसके भंडारण, इसलिए भंडारण के लिए पूर्ण भरी रंगीन बोतलों में रखा जाता है जिसमें वायु न रहे। तो क्वेश्चन आता है कि क्लोरोफॉर्म को पूर्ण भरी रंगीन बोतलों में क्यों रखा जाता है? क्योंकि ये प्रकाश की उपस्थिति में धीरे धीरे ऑक्सीकृत होकर विषैली गैस कार्बोनिल क्लोराइड बनाता है, जिसे हम फॉस्फीन कहते हैं, वो अतिरिक्त विषैली होती है। इस प्रकार से ये समीकरण आप लिखकर आ सकते हो। इसके बाद अगर आगे बात करें तो आयोडोफॉर्म, आईपीसी नाम ट्राई आयोडोमेथेन, फॉर्मूला हो जाएगा सी एच आई थ्री. उपयोग किसमें? प्रतिरोधी, प्रतिरोधी के रूप में, एंटीसेप्टिक के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। और एक चीज़ और कि ये जो प्रतिरोधी के रूप में हम आयोडोफॉर्म का प्रयोग करते हैं, उसमें जो आयोडीन बाहर निकलती है उसके कारण ये होता है और अरुचिकर इसकी गंध होती है। इसके बाद वो tetrachloromethane, carbon tetrachloride, carbon tetrachloride का आईपीसी नाम क्या होगा? टेट्राक्लोरोमेथेन, फॉर्मूला होता है सी सी एल फोर। नॉर्मल चीज़ें यहाँ लिखी हुई है। देखो मेन जो उपयोग पूछा जाता है अग्निशामक के रूप में, अग्निशामक मतलब अग्नि को बुझाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है और घरों में दाग धब्बे उठाने के लिए भी हम कार्बन टेट्राक्लोराइड का प्रयोग करते हैं। इसके बाद अगला आपका दिया है यहाँ पे फ्रेओन, क्या दिया है? फ्रेओन दिया है। जो फ्रेओन में ये प्रश्न आता है फ्रेओन बारह का फॉर्मूला, ये आप याद कर लेना, फ्रेओन बारह क्या आएगा? C F two C L two, C F two C L two. Freon बारह का फॉर्मूला क्या होता है? C F two C L two, ठीक है। इसके पश्चात सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर का, डी डी टी का पूरा नाम, तो P P dash dichloro diphenyl trichloroethane, P P dash dichloro diphenyl trichloroethane, और ये यहाँ पर इसकी स्ट्रक्चर। तो ये आपका जो एक चैप्टर था, चैप्टर नंबर छः, Halo alkane व Halo aren, जहाँ से बुक के अकॉर्डिंग जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने समझा भी दिए, प्लस आपको बता भी दिए। जब भी आपको टाइम मिले तो आप इन टॉपिक को आप जरूर देख लें। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट चैप्टर की, आपका एल्कोहल, फिनॉल और इथर। आपको ये क्लास कैसे लगी कमेंट्स करके आप जरूर बताना।